Hey guys, how are you all? आशा करता हूँ आप सभी अपने अपने घरों पर सेफ होंगे। और आज इस वीडियो में मैं आप सभी को एक अपडेट देने वाला हूँ जो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, या तो वो फ्रेशर्स हैं या फिर वो स्टूडेंट ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं, ऑलरेडी किसी कॉलेज में सेकेंड ईयर में या फिर थर्ड ईयर में स्टूडेंट हैं, तो उन सभी के लिए एक बिगेस्ट अपडेट है। फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए सबसे पहले जो अपडेट है वो ये चीज़ है कि आप सभी कॉलेज में आप सभी जब जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इंटरनल्स होते हैं। इंटरनल्स में आपके तीन चीज के मार्क्स इंक्लूड होते हैं। पहला होता है आपका असाइनमेंट, दूसरा होता है आपका क्लास टेस्ट और तीसरा होता है आपका अटेंडेंस। ठीक है, तो 25 मार्क्स मिलते हैं आपके इंटरनल्स के। उन 25 मार्क्स में से आप जितना स्कोर करोगे वो उतना आपके लिए अच्छा होता है। बट फाइनली अभी DU Delhi University ने एक नोटिफिकेशन में अपडेट करके बताया है कि वो अब इंटरनल में कुछ चेंजेस करने जा रहे हैं, because जो Delhi University ने कुछ दिन पहले एक नोटिफिकेशन दिया था कि 18 नवंबर से कॉलेजेस स्टार्ट हो जाएंगे, बट कॉलेजेस अब रीओपन नहीं हो रहे हैं क्योंकि सिचुएशन अभी कंट्रोल में नहीं है कोविड पैंडेमिक की। इस वजह से कॉलेजेस अभी रीओपन नहीं होंगे और जो आपकी क्लासेस हैं वो ऑनलाइन मोड में होंगी। तो जब क्लासेस ऑनलाइन मोड में होंगी तो आपकी अटेंडेंस का कोई चक्कर नहीं है, जिसके बेसिस पे आपको अटेंडेंस के कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। फिर दूसरी चीज, आपका जो क्लास टेस्ट होता है वो क्लास टेस्ट नहीं हो पाएगा because exam कराने में ही काफी ज्यादा झंझट हो रहा है, तो क्लास टेस्ट कराना तो एक अलग ही बात है, घर बैठे क्लास टेस्ट कराना पॉसिबल भी नहीं है। तीसरी चीज जो है आपका बचा असाइनमेंट। तो Delhi University ने ये प्लान किया है कि इंटरनल में हम चेंजेस ला रहे हैं। ये जो दो चीज मैंने बताई स्टार्टिंग में, क्लास टेस्ट और अटेंडेंस, इनको हटाकर असाइनमेंट के बेसिस पे आपको इंटरनल्स के मार्क्स मिलेंगे। तो इंटरनल में सबसे बड़ी चेंज यही होगा कि अब जो 25 मार्क्स होते हैं वो आपके सिर्फ असाइनमेंट के ऊपर डिपेंड करेंगे। आपका जो असाइनमेंट होगा आपको बनाकर ऑनलाइन सबमिट करना होगा और फिर उसके बेसिस पे आपको मार्क्स मिलेंगे। तो वो हो गया आपका इंटरनल। फिर सेकंड चीज यही थी इंपॉर्टेंट बिगेस्ट जो सभी के स्टूडेंट्स के लिए है, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हो, चाहे वो सेकंड ईयर के हो या फिर थर्ड ईयर के हो, आप सभी के कॉलेजेस अभी रीओपन नहीं होने वाले। तो फिलहाल में Delhi University ने प्लान किया है कि सिलेबस को कवर करने के लिए वो लोग ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करवाएंगे सभी स्टूडेंट्स के लिए। ये कंपलसरी है, सभी स्टूडेंट की जो क्लासेस हैं वो ऑनलाइन होंगी। काफी सारे स्टूडेंट आप सभी मेरे से पूछ भी रहे थे कि क्या जो क्लासेस होंगी वो ऑनलाइन होंगी या ऑफलाइन होंगी। तो क्लासेस ऑनलाइन ही होंगी because situation अभी कंट्रोल में नहीं है। ठीक है, फिर थर्ड बिगेस्ट चेंज जो है वो ये है कि Delhi University ने प्लान कर लिया है वो बाकी सेकेंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर के जो स्टूडेंट्स हैं और फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट, इन सभी के जो एक्सटर्नल एग्जाम होंगे, इंटरनल तो आप सभी को मैंने बता ही दिया, जो एक्सटर्नल एग्जाम होंगे वो होंगे आपके ओपन बुक एग्जामिनेशन मेथड पे। अगर आपको नहीं पता कि ओपन बुक एग्जामिनेशन क्या है तो हमारे चैनल पे ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाकर उस पर डाल रखी है और ओपन बुक एग्जामिनेशन अभी जस्ट कंडक्ट भी हुआ था। तो जिन स्टूडेंट ने ओपन बुक एग्जामिनेशन दिया था उन सभी को तो पता ही है, बट जिन्होंने अभी जो फ्रेशर्स हैं उनको पता अगर नहीं है तो वो वीडियो जाके देख लीजिए आप। बाकी ये कुछ बिगेस्ट अपडेट्स थे आप सभी के लिए Delhi University की तरफ से जो मैंने पहुंचाई। मेरा नाम है आशीष। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक थम्स अप जरूर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इसी तरह की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। Thank you, God bless you all.